प्राइब निए अप्राइब गटिया और साइटिका एक्सिडेंट और फ्रैक्चर वहड़ी से रिलेटिड हर तरह के उपरेशन के लिए आज हमिलें डॉक्टर दानिश सी आश्या हॉस्पिटल राजिवनगर कॉंग्रिस कारेले के नस्दी पक्डि मोर्ज सिवार हुसैन गंज में धमाके के साथ फटा ट्रांसफार्मर चारुतरफ फैल गई आग ट्रांसफार्मर से खौलता हुआ तेल बाहर निकला और किराना धुकान में लग गई आग लोगों ने भाग कर बचाई जान हुसैन गंज परखंड मुख्याले में गुरुआर की दोपार ट्रांसफार्मर फटने के बाद अफरत अफरी का महौल कायम हो गया इसके बाद बजार में खरीदारी करने पहुंचे लोगों ने भाग कर अपनी जान बचाई गटना इस तना भयावथा की ट्रांसफार्मर के बलाश्ट होने के तकरीबन दो घंटे तक चारु तरफ आगी आग दिखाई पड़ रहा था इस गटना में एक किराना दुकान जल गया जिसमें लाखों रूपए की च्छती बताई जा रही है गटना के संबन्द में हुसाइन गल परखंड मुख्याले के राने वाले किराना एंड जनरल इस्टोर के दुकानदार नुरूल होदा ने बताया कि गुरुवार की दो परवा अपने दुकान पर बैठे हुए थे उनके दुकान के बगल में लगे ट्रांसफार्मर से तेल का रिसा हो रहा था बिसर गर्मी में ट्रांसफार्मर से अजीब आवाज निकल रहे थे इसी दुरान एक जोरदार धमाका हुआ और ट्रांसफार्मर का तेल उड़कर जिन जिन जगों पर पड़ा वहाँ आज लग गई इसके बार बाजार में अफरत अफरी का माहौल कायम हो गया सबी लोग इधर उधर भागते नजर आए बिजले विवाग की लापरवाई से हुआ हादसा गतना का आँखों देखा हाल बता रहे प्रत्यश दर्थियों का कहना है कि पिछले काई दिनों से ट्रांसफार्मर के टंकी से तेल कारिसा हो रहा था बिजली विवाग को भी इसके बारे में जानकारी थी इसके बावजूद भी विवाग के करमचारिक ट्रांसफार्मर की मरमत नहीं किये गुरवार को ओरलोडिंग के दोराँ जूरदार धमाका हो गया हाला कि गौनिमत हैं रही जिससेफेंड ट्रांसफार्मर ब्लास्ट हुआ उससेफेंग कोई भी वैक्ति ट्रांसफार्मर के एर्दगिर्द खड़ा नहीं था नई तो जिस तरह ट्रांस्फार्मर से खौलते हुए तेल बाहर निकले और आग लग गया इस बेच इंसान के उपर पड़ा होता तो जाने जा सकती थी ऐसे लाइफ से परवेज अखतर की रिपूर देश और दुनिया की ऐसी ही ख़बरों को पाने के लिए जुड़े रही हमारे साथ और हाँ अगर आप वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करें और अगर आप YouTube पर देख रहे हैं तो YouTube चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलिए वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए और अपने कमेंट ज़रूरे